हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा February स्पेशल सेकंड video है। ये आप cake देख सकते हैं कितना रुई की तरह सॉफ्ट बना है। ये मैंने homemade प्रीमिक्स से बनाया है। तो चलिए फटाफट हमारा Choco late cake बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये homemade वनीला प्रीमिक्स ले लिया है। इसमें मैं ये half teaspoon instant coffee powder डाल रही हूँ। ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट पहले मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें गुनगुना दूध डालूँगी। ध्यान रखें दूध ठंडा नहीं होना चाहिए। और कोई भी cake जब आप बनाते हैं तो उसका प्रीमिक्स या अगर आप स्क्रैच से बना रहे हैं तो वो भी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। तो कंसिस्टेंसी आप देख लें इसकी। अब मैं इसमें अब मैं इसमें एक टेबल स्पून ऑयल डालूँगी। आप चाहें तो बटर डाल लें। और अगर प्रीमिक्स की recipe आप देखना चाहते हैं फ्रेंड्स तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं वो recipe भी आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। अब मैंने बाटी कुकर को हाई फ्लेम पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया है। आप ओवन में बना रहे हैं तो 180 डिग्री पे ओवन को 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लें। अब मैंने इसको ग्रीस किए हुए मोल्ड में डाल लिया। अब हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे गैस पे बेक करेंगे। कम से कम इसमें 30 से 35 मिनट लगेंगे। तो ये देखिए 30 मिनट बाद बेक होके तैयार है। टूथपिक से चेक कर लें। ओवन में कर रहे हैं तो ओवन में 25 से 30 मिनट लगेंगे। और वेट आप इसका देख सकते हैं 143। ये मैंने 100 ग्राम प्रीमिक्स लिया था जिसका हमारा cake बना है 150 ग्राम। तो मैंने इसको दो लेयर में कट कर लिया है। तो पहले हम इसको शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको recipe पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएं कौन सी सिटी से आप मेरा video देख रहे हैं। और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएं, मैं ज़रूर ट्राई करूंगी बनाने की। और व्हिपिंग क्रीम में मैंने chocolate गनाश मिलाया था जिससे ये हमारा chocolate फ्लेवर का हो जाएगा, क्योंकि हम Choco late cake बना रहे हैं। तो ऐसे व्हिपिंग क्रीम को सेट करने के बाद हम इसके ऊपर chocolate गनाश डालेंगे, एक लेयर उसकी भी लगाएंगे। ये वेट में टोटल हमारा 300 ग्राम का cake बना है फ्रेंड्स। ये देखिए ये मिल्क chocolate गनाश है फ्रेंड्स। तो इसको भी अच्छी सी लेयर लगा लेंगे इसकी भी हम। और ऐसे ही मैं इसकी सेकंड लेयर भी ऐसे ही तैयार करूँगी। तो इस पर भी अच्छे से सोक करके क्रीम लगा लेंगे और इसे भी सेट करके फिनिशिंग देके हम साइडों में भी क्रीम लगा लेंगे।
और पहले इसको अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे हम। ये फ्लेवर बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। वैसे भी chocolate और कॉफ़ी का कॉम्बिनेशन तो बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें, चाहे कस्टमर ऑर्डर दे या ना दे, एक बार चाहे घर के लिए ही बना के देखें। अच्छे से इसको हम स्मूथ कर लेंगे। और इसके ऊपर भी मैंने chocolate गनाश डाल लिया है और उसे स्पैचुला से ऐसे लेयरिंग दे दी है। तो इसके फ्लेवर को और बढ़ाने के लिए मैंने इसके चारों तरफ कॉफ़ी पाउडर को छिड़क दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको video कैसा लगा कमेंट करके बताना ना भूलें। Thank you.